हेलो स्टुडेंट्स, हमने अपने पहली वाली क्लास में धर्मसुधार आंदोलन का अर्थ और किन कारणों से वह प्राराम्ब हुआ, प्राराम्बिक धर्मसुधारा कौन-कोन से हुए, इनके बारे में डेटेल में पढ़ा, अब हम लोग पढ़ेंगे कि धर्मसुधार वर्ष एक नएक क्योशन पूछा जाता है मार्टिन लूथर के बारे में हमने बताया कि यह सबसे प्रसिद्ध धर्म सुधारत था तो इसकी क्या भूमी का रही इसके बारे में हम लोग बढ़ते हैं मार्टिन लूथर का जन्म 10 नमबर 1483 में 1483 में जर्मनी के सेक्समिय प्रांत में हुआ था इनके पिता खान मजदूर थे लेकिन वो चाहते थे कि जो मार्टिन लूथर था उनका पुत्र था वो एक वकील बने लेकिन इनकी रूची इसमें नहीं थी इन्होंने 1505 में एरफर्ट विशुविद्ध्याले से धर्मशास्त्र की शिक्षा प्राप्त की और 1508 में ये विटनवर्ग विशुविद्ध्याले में धर्मशास्त्र के पोफेसर नियुक्तुए और बाइबल के अध्यन में इन्होंने दक्षिता प्राप्त की महारेते ह उन्होंने कई राजनितिक विचारकों अरस्तू प्लेटो आधी के विचारका उनके दर्शन का अध्यन किया प्रारम में जो मार्टिल लूथर थे वो रोमन कैथोलिक चर्च के कटर अन्याई थे कैथोलिक धर्म में उनकी गहरी आस्था थी लेकिन जब पंद्रा सो ग्यारा बारा में वो रोम के भ्रमन के लिए गए तो महां उन्होंने चर्च की विलासिता पोप के भरष्टाचार को देखा और उसको देखकर उन्हें काफी आश्चरे हुआ कि किस तरह से सब धर्म के सर्वोच कहलाने वाले पोप और चर्च इस तरह का भरष्ट जीवन जी सकते हैं यहीं से उनकी कैथोलिक धर्म के प्रति आस्था थोड़ी कम हुई इसी दोरान जब यह वापस आए तो पॉप लियो दशम ने एलबर्ट और टेटजल को पाफ इमोचन पत्रों की बिक्री का कारियो सौपा हुआ था तो जोण टेटजल ने अपना सायोगी बनाने के लिए पाफ इमोचन पत्रों की बिक्री करने के लिए यहां जोण टेटजल विटनवर्ग पहुँचा और उसने महाँ पर मार्तिन लूथर से यह सयोग मांगा कि तुम मुझे पाप इमोचन पत्रों की बिक्री में सयोग दो लोगों को इस बात की लिए तयार करो कि वो पाप इमोचन पत्र खरीदें ताकि उनके जो पाप हैं वो कम हो सके लेकिन मार्टिन लुठर की मानसिक्ता इसके बिलकुल विरोधी थी वो ये नहीं मानता था कि पाप भी मौचन पत्रों को खरीद कर पापों से मुक्ती पाई जा सकती है क्योंकि उसका मानना था कि इसके लिए अच्छे कर्म और इश्वर की दया जरूरी है तो मार्टिन लुथर ने क्या किया 31 अक्टूबर 1517 में 95 कथन या 95 थीसस एक कागच पे लिख कर उसने विटन बरग चर्च की गेट पे लगा दिये जो भी उसके दिमाग में था इस पाप विमोचंग पत्र के विरोध में वो उन्होंने 95 थीसस के नाम से चर्च की गेट पे लगा दिये ये मूलतह लेटिंग भाषा में लिखे गए थे जो उस समय पर आम जनता की भाषा नहीं थी जन साध्रान की भाषा नहीं थी अता है आम जनता को इन विचारों से परिचित कराने के लिए इनका जर्मन भाषा में अनुवाद किया गया और इनका काफी बड़ी सिमा तक प्रचार प्रसार किया गया इस तरह से क्या हुआ जब उनके शिक्षाओं का प्रसार हुआ तो मार्टिन लुथर के अनुवाईयों को कि मतलब उनको जो मानने वाले लोग थे उनकी संख्या धिरे-धिरे बढ़ने लगी इसी दोरान 1520 में मार्टिन लुथर ने क्या किया कि यूरोपी देशों में इसाई जित्ते भी इसाई राजाओं के राजा थे उनको एक पतर लिखा खुला पतर लिखा उनको और इस पतर में कहा गया कि वह पहली बात उसने में कही कि अपने राज्जी के चर्च को उन रा राजाओं से अपील करी मार्टिन लुथर ने कि आपके राजी के चितेवी चर्च है उनको किसे अलग कर लो romen केथुलिक्च से अलग कर लो और अपना स्वायमका स्वbernत्र चर्च स्थापिद करो आप दूसरा क्या डा कि raja कि राजाओं केथलिक चर्च का अनुचित धंग से पालन ना करें इसके फर्स रूप क्या हुआ कि जर्मन राजिचुर था दो भागों में बढ़ गया क्योंकि हमने पहले पढ़ा कि मार्टिन उथर के अनुयाईयों के संख्या में क्या हो रही थी दिरे दिरे व्रद्धी हो रही थी और चब उन्होंने इस तरह से खुला पत्र लिखा तो जर्मन राजिच दो भागों में बढ़ गए पहला था जिसमें मार्टिन नुथर के समढ़ थक थे त्थे दिरे दिरे के इस्थिति इस तरह से हो गई महां पए कि दोनों में इन दोनों पक्षों में ग्रह युद्य की इ 1520 में पोप ने एक धर्म सभा का योजन किया और उसमें उसमें मार्टिन लूथर को भी आमंत्रित किया लेकिन सेक्षनी प्रांत के शाषक थे फेडरिक उन्होंने मना किया मार्टिन लूथर को कि आप इस सभा में शामिल होना सही नहीं है आप इस सभा में शामिल नहीं हो उन्होंने मना किया पॉप ने मार्टिन लूथर को अपना धार्मिक आदेश था उसको वापस लेने के लिए कहा कि आपके पास साड़ दिन है साड़ दिन में आप सोच लीजी अच्छे से और वापस साड़ दिन में विचार रिमर्ष करके अपने आदेश को वापस ले लो लेकिन मार्टिन लूथर ने इसको स्विकार नहीं किया तो पॉप ने क्या किया बदले में साड़ दिन बाद पॉप ने एक आदेश जादी किया जिसके अनुसार लूथर को धर्म से बहिश्कत कर दिया गया इस आदेश को किस नाम से जाना जाता है पेपल बुल तो छोटे केशन में पुछा जा सकता है कि पेपल बुल क्या था जिस आदेश के द्वारा मार्टिल लूथर को पोप द्वारा धर्म से बहिश्क्रत किया गया उसे पेपल बूल के नाम से जाना जाता है जब उनको धर्म से बहिश्क्रत कर दिया तो उसको विरोध में मार्टिल लूथर ने क्या किया 10 दिसंबर 1520 के दिन वो विटनबर्ग विश्विद्ध हले केंपस में आए उन्होंने शिक्षकों जिते भी शिक्षक थे विध्यारती थे और कोई कुछ आम नागरिक थे के सामने पेपल बूल को मतलब पोप के आदेश को सार्वजनिक रूपसर ने क्या किया जला दिया यह काम पोप और रोम के विरुद्ध सीधे तोर पर युद्ध की घोशना थी रोमन सामराज्य का शाशक था चाल्स प्रथम वो पोप का कटर अरियाई था तो उसने क्या किया पंदरा सो 21 में वंस नामकिस्तान पर एक राज्य परिशत की बैठक बुलाई जिसमें उसने मार्टिन लूथर को भी आमंत्रित किया लेकिन क्या हुआ कि मार्टिन लूथर इसमें नहीं गए उन्हों शामिल नहीं हुए तो इसमें चाल्स प्रथम ने एक आदेश जारी किया जब वो शामिल नहीं हुए तो उन्होंने लादेश जारी किया कि लूथर को विधी से बहिश्क्रत कर दिया जाए और इस आदेश को क्या नाम की दिया गया Addict of Worms कहा गया सेक्सनी के जो फेडरिक राजा थे जिन्होंने उनको धर्मसभा में जानने से रोका था उन्होंने जर्मनी के वाड़ पर किले में उनको शरण दी मार्टिन लूथर को यहां रहते हुए लूथर ने बाइबल का जर्मन भाषा में नुवात करवाया 1529 में वापस से पौप ने एक दूसरी धर्मसभा का योजन किया इसमें पौप ने अपने सामन्तों को आदेश दिया कि वे मार्टिन लूथर के साथ सम्मंद त्याग दे और यदि उसकी शिक्षाओं को मानते हैं तो उसको मानना छोड़ दे लेकिन 19 अपरेल 1529 में सामन्तों ने इन आदेशों का पौप के आदेशों का आपचारिक रूप से विरोध किया प्रोटेस्ट किया और यहीं से प्रोटेस्टन शब्द का जन्म हुआ 1529 में जब ध्यान रखना प्रोटेस्टन शब्द का जन्म यहीं हुआ 1529 में मार्टिल लूथर के प्रयासों से 1529 से 46 के दोरान एक प्रथक चर्च स्थापित हुई जिसे क्या कहा गया प्रोटेस्टन चर्च अभी तक क्या था बच्चों केवल कैथोलिक चर्च था उसके विरोध के फलस्वरोप इसका जन्म हुआ प्रोटेस्टन चर्च का जन्म हुआ 1546 में मार्टिल लूथर की म्रत्य हो गई लेकिन लूथर और चर्च के समर्थकों के मद्युद्य जारी रहा अधाय चार्ल्स प्रथम ने जर्मनी के राज्यों में शान्ति स्थापित करने के लिए फर्डिनेर्ड नामक विक्ति को न्यूट किया और उसने दोनों दल के समर्थकों के बीच 1555 में एक समझोता कराया जिसे ओक्सबर्ग का समझोता या ओक्सबर्ग की संदी कहते हैं इस संदी के अनुसार प्रोटेस्टेंट धर्म को एक स्वतंतर धर्म के रूप में मानिता मिली चर्च की समपत्ती चर्च के पास रहेगी लेकिन भविश्य में वह और अधिक संपत्ती पर अधिकार नहीं कर सकेगा राजा का धर्म ही राज्जी का धर्म होगा इस तरह से मार्टिन लूथर ने धर्म सुधार अंदोलन के दोरान बच्चों देखते हैं काफी महत्पून कारी किये खुला विरोध किया उनने चर्च का और पोप का किसी विवास से वो डरे नहीं इसी का परिणाम था कि एक और नया चर्च का उद्बह हुआ जो सुधार वादी रूप में था प्रोटेस्चन चर्च का इस तरह से मार्टिन लूथर का धर्म सुधार के शतर में काफी महच्पून योगदान माना जा सकता है अब हम लोग पढ़ेंगे रतिवादी धर्म सुधार आंदोलन क्या था अब तक हम पढ़ रहे थे कि जो केथोलिक धर्म था जो पोप का धर्म था चर्च का धर्म था उसमें किस तरह की बुराईया व्याबत हो गई थी किस तरह की विलासिता व्याबत थी और उसके अनियाईयों की संख्या में धिरे-दिरे कमी होती जा रही थी और उसी के विरोध में एक प्रोटेस्टेंट चर्च का जन्म हुआ था प्रोटेंट शब्द का जन्म हुआ था तो कैथोलिक धर्म के अलियाईयों को और पॉप को यह महसूस होने लगा कि धर्म में सुधार की कैथोलिक धर्म में सुधार की जरुत है ताकि भविश्य में इस चर्च का और धर्म का अस्तित्यु बना रहा सके इसी के तहत प्रतिवादी धर्म सुधार आंदोनन प्रारम हुआ रोमन कैथोलिक चर्च तथा की कमी रोमन कैथोलिक धर्म को मानने वाले लोगों की कमी और प्रोटेस्टों टेंटों की बड़ती प्रगती और चर्च से अलग होने वाले व्यक्तियों की बढ़ती संख्या को देखते हुए कैथोलिक धर्म में सुधार लाने के प्रयास किये गए जिसे प्रतिवादी धर्म सुधार आंदोलन का नाम दिया गया ये छोटे किशन में लिख सकते हो आप लोग इसके तहट कैथोलिक धर्म सुधार के लिए क्या-क्या प्रयास हुए चर्च में सदाचारी जीवन पर बल दिया गया जो नेतिक मुल्यों पर आधारित हो इस कारे में पॉप क्लिमेंट, पॉप पॉल्ट रतिय, पॉप पॉल्ट चतूर्थ आधी कई ऐसे पॉप हुए जिनोंने अपना योगदान दिया कैथोलिक धर्म सुधार के लिए पॉप पॉल्ट रतिय ने 1537 में चर्च में सुधारों के लिए कॉर्डिनल्स की एक समीति का गठन किया उसने एक रिपोर्ट दी जिसके आधार पर कैथोलिक धर्म में सुधारों के बात कही गई इसका मुख्य उदेश्य था कि चर्च के संगठन वकारिविधी संबंदी सिध्धानतों में परिवर्टन लाना और धर्म के सिध्धानतों के सही व्याक्या करना और उसका प्रचार करना था इस आंदोलन में कला इस्थापत्य आधि शेतरों में सभी शेतरों में सुधार किये गए कला की द्रश्टी से बरोग शेली को संडरक्षन दिया गया इसमें इसा मसी और अनिय संतों के चित्र और मूर्तियां आधि चर्च में लगाए गए 1545 से 1563 के मध्य उत्री इटली का एकिस्थान था ट्रेंट जहां 1545 से 63 के मध्य 18 वर्षों में 25 धर्म सभाओं का योजन किया गया जहां 200 पादरी लगभग इसमें इखटे हों के भाग लेते थे केतलिक धर्म के इसमें इस परिशाद में दो प्रकार के कारे हुए सद्धान्तिक कारे और सुधारत्मक कारे सिध्धान्तिक में क्या क्या हुआ पोप रोमन केथोलिक चर्च को पोप क्या माना गया कि पोप रोमन केथोलिक चर्च का सर्वोच अदिकारी रहेगा धार्मिक विश्यों पर अंतिक निने किसका माना जाएगा पोप का माना जाएगा लेटिन भाषा में एक नई बाईबल लिखी जाएगी जिसे क्या कहा गया वल्लियेट संसकरण कहा गया तो ये थो सिध्धान्तिक कारे थे सुधारात्मकार्यों में चर्च में नेतिक पूता पूर्ण जीवन पर बल दिया गया पाप विमोचन पत्रों की विक्री पूर्णता समाप्त कर दी गई चर्च में पदों को बेचने की परमपरा समाप्त कर दी गई धर्म अधिकारियों का सिक्षित होना योगिता के आधार पर नियुक्त होना अनिवारी माना गया और धर्म अधिकारियों को या आदेश दिये गए कि विज्जिस स्थान पर उनकी न्यूपती हैं वो उस स्थान पर अपनी सेवाय प्रदान करेंगे इस तरह से कैथोलिक धर्म में सुधार के लिए जो आंदोलन प्रारम हुआ उसे प्रतिवादी धर्म सुधार आंदोलन के नाम से बच्चों जाना जाता है अब अगले चप्टर में हम लोग धर्म सुधारांदोनन का विस्तार कैसे हुआ कहा हुआ और इसकी क्या परिणाम रहे इसके बारे में पढ़ेंगे धन्यवाद